क्रिकेट नो खूबज मोटो शोकीन होवा ने कारणे, आने हवे अमुकंछे रमत साथे संकळायल होवा थी, हुँ विराट कोली ना एक धारा उदैनी प्रशंसानी द्रश्टिये जोवचु। हुँ मैदान पर तेनी उर्जाने जोवचु। जेरी ते क्रिकेट नी रमत जेरी ते रमाई छे, तेमार उपांतरण करी रहो चे, ते हुँ जोवचु। टीटवेंटी ना फॉर्मेट माँ एक्क्सो चाड़ीस थी एक्क्सो साथ सरेरा स्कोर हतो, जे तेने बरली नाक्यों चे, आने हवे 159 जाने सरेरास्ती वोच्छा चे, 800-240 तेनी अंदर काईक एवू छे, जे तेने बीजा करता आगर धपावे चे, तेवा घणा लोको चे, जे प्रतिपाश आड़ी चे, घणा लोको चे जेमनी पासे आक्षमता चे, अगर ध़ागर करी चे, एक व्यक्ती ने तेने उजागर करवा माटे शूँ जोईये चे, के जेती ते थोड़ू वधारे करी चे, ते वधू प्रेना आपी चे, ते वधू सर्जी चे, ते नवा धोरनो बनावी चे, शूँ ते काईक अंदर चे, के ते बाहार नू काईक चे, ते शूँ चे? I have also been watching Virat Kohli with interest. हूँ पन Virat Kohli ने रसपूर्वक जोई रहे हो चूँ. केमके में छेलाव 40-50 वर्ष मा, दरेक महन बैट्समेन ने जोईया चे. ते जे रीते बॉलने फटकार है शे, ते रीते बहुँ उचाए फटकार है होचे. कदाज तेना जिवी एक मात्रे बीजी व्यक्ती जिनावी शेहूं, विचैरी शको छूँ, ते विवियन रिचर्ड्स शे, जे आ रीते बॉलने फटकार तो होतो. पड़ मने लागे शे के ते एवी एक मात्रे ब्यक्ती शे, जे आ चुकरो जे रीते बॉलने आजे फटकार होचे, ते रीते बॉलने फटकार तो होतो, जे खुबच दुरलब शे. मोटा भागना लोको जेमने क्रिकेट मात्र टीवी पर जोईू छे, ते वो कदा जे समझी शकता न थी, के ते आ पुरुत्वी परनी सवती खतर्ना का रमतों वानी हैक छे. एक हार्ड बॉल तमारी तरफ 130-140 किलोमेटर प्रती का लागनी जड़ पे आवी रहो छे. अने आ एक मात्र रमत छे, जहां बॉल टपी खाई ने आवे छे, अने ते आ तरफ के ती तरफ स्विंग थाये छे. जे तमने ते बॉल ने केवी रीते हैंडल करवो, ते नीरणे लेवा माटे एक सेकर्ण ना नाना भाग जेटलो समय आपे छे. ते खुबच खतर ना करवाच छे. तमें चाणोंचो, कदा एज कलकत्तामा क्यांक बॉलिंग मशीन हो आशे? बॉलिंग मशीन हो छे. युवानों, मुँ तमने कहुचू, के 140 किलोमेटर नों प्रयासना करो, बस 20 के 9 किलोमेटर सुधी, बॉलिंग मशीन ने 9 किलोमेटर पर सैट करो, त्यां भार हो, अने जूओ, के बॉल तमारी तरफ केवी रीते आवे छे. ते जबरदस्त छे. ओक पारंगत छे. तेवो कदाज अनगड देखाता आश. तेवो कदाज शून्य पर आउट थेजाये, पन तेवो जे करी रहाए आश. तेमा तेवो खुबज पारंगत छे. पन कोईनू अटलू प्रभावी होवू. आमने एक मोटर साइकल सवार्नी याद पावे छे. जेनू नाम केनी रोबर्ट्स हतू. जेने सतत पांच वकद वर्ल्ड चेंपियंशिप जिती हती. लोको तेना पर विश्वास करी शकता नहीं, किमके तमारे चेंपियंशिप जित्वा माटे देश बर्मा सोल रेस जिती वी पड़े. तमाम मशीनों टोच नी कंपनियों द्वारा यहार करवा मावे छे अनने बधा लोको मा उच्चे स्तर्नी प्रतिभा होई छे पन सलंक पांच वकद जित्वुए अब वुद्पुर्वाने अशक्य मानवामा आउतु हतु. तो ते ओए तेने पूचिऊ के तमे आके विरिते करो छो. तो तेने कहें हो के हुँ नियंत्र नी सीमानी बहार परन्तु नियंत्रन साथे जीवुँ छो. दर एक व्यक्ति आज शोधी रही छे. तेओ तेमना जीवनमा थोड़ूं गांड पण इछे. पन तेओ पागल्थवा मांगता नथी. पन सलामतियने सुरक्षा माटे नी तेनी जंखना तेमने ते नानकडा गां तुथी जक्मी थाये छे. पची तेओ फरी थी तिमने आसपास दीवालो चणीले छे. आप प्रक्रिया चालू रहे छे. तो जहरे तमें आना जीव उदाहरन लो छो. त्यारे एक वस्तु तो उत्सा आ छे. अने बीजी वस्तु छे के तमें जे करी रहा छो तेना थी तमने प्रेम छे. तमें जे करो छो तेने खरेकर प्रेम करो छो औने तमें एज करवा मागो छो. हवे मने लागे छे के ताजी तर्बांच वीराट खोली टेलिवेजन पर आवेवा तो औने कहीं अथू के मारी एक मात्र समसे आये छे क्यों गुस्स से थे जाओ छू. उने एक था बनावा जई रहे हो छे. ते मात्र वधू एक खिलाडी ना थी. तेनी पासे ती माटे जरूरी गुणो छे. मैं आवात त्यारे कही एती जारे ते सतर वर्ष्ण होतो. मैं तेने सिंगापुर मा लगभग अंडर 18 टीम माटे रमता जोय होतो. ते समय ते टीमनी केप्ट करी रहे होतो. मैं चोकराने रमता जोय हो अने पचीज में कई हूँ के आवेक थी खुब आगल जशे. अने पचीटे लगभग 5-6 वर्ष सुधी मारा ध्यान माधी गायाप थे गवो. पचीटे अचानाक एक दिवस भारतीय टीम साथे टेस्ट मां देखायो. अने हवे ते आरी ते आगल वधी रहो शे. जो ते एक शीतड़ाग बनवानू शिखी लेशे. एवी आग नहीं कि जेतने बाली नाखे. तो ते एवी वस्तुओ करशे जेकदाज लामबा समय थी करवामा आवी ना थी. Ăन्य वदूदा कि जेती एक देनी बाल्वायां कि जेता यहांकि एकि लेफिए. झाले कि ढेताना हो शाना है।